नमस्कार, आप देख रहे हैं GK Nice YouTube चैनल। तो इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली है आज की शिक्षक भर्ती और प्रतियोगिता परीक्षाओं से जुड़ी खबरें। तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली खबर है uppsc को लेकर, जिसमें परीक्षा कैलेंडर का इंतजार अभी तक है अभ्यर्थियों को। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने पिछले साल युद्ध स्तर पर परीक्षाएँ कराने के साथ परिणाम भी जारी किए। कोरोना संक्रमण के भय स्थिति होने के बावजूद आयोग के कार्यों की रफ्तार धीमी नहीं पड़ी। वर्षों से लंबित परीक्षाएँ भी बिना किसी रुकावट के कराई गई, लेकिन अब नए साल की शुरुआत सुस्त नजर आ रही है। जनवरी का पहला पखवाड़ा बीत गया है, लेकिन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अभी कैलेंडर जारी नहीं किया है, जिसका अभी तक अभ्यर्थियों को इंतजार है। और अगली खबर है एडेड माध्यमिक कॉलेजों को लेकर। वर्ष 2013 की प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों को 16 जनवरी को बुलाया गया है। उन्हें माध्यमिक शिक्षा निदेशक कार्यालय प्रयागराज में सुबह 11 बजे पहुंचना होगा। इन अभ्यर्थियों को जल्द ही नियुक्ति पत्र जारी होगा। हाईकोर्ट ने दिवाकर सिंह बनाम दिव्यकांत शुक्ल मामले में आदेश पारित किया था। उनके अनुपालन में 4 नवंबर 2020 को हिंदी सामान्य ओबीसी और एससी व 6 नवंबर को सामाजिक विज्ञान ओबीसी के ऐसे अभ्यर्थियों को अपने सभी शैक्षिक व प्रशिक्षण संबंधी मूल प्रमाण पत्र व उनकी एक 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 स्वयं प्रमाणित छाया प्रति के साथ निर्देशक माध्यमिक शिक्षा कार्यालय प्रयागराज में उपस्थित होना होगा।
अच्छा अच्छा।
और अगली खबर है माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को लेकर। पुनर्गठन के बाद से नहीं जारी हुई नई भर्ती। चयन बोर्ड की लचर व्यवस्था में स्कूलों में खाली है प्रधानाचार्य शिक्षकों के पद। और आप सभी जानते हैं टीजीटी व प्रवक्ता यानी pgt के 15,508 पदों पर भर्ती की घोषणा की गई थी। आवेदन प्रक्रिया शुरू होने के बाद चयन बोर्ड ने 4 वर्ष बाद घोषित पदों पर रोक लगा दी थी। दिसंबर तक नई भर्ती घोषित करने का आश्वासन दिया, लेकिन अभी तक वह भी आश्वासन पूरा नहीं हो पाया और अभी तक संशोधित विज्ञापन का सभी को इंतजार है। कम कर दिए गए हैं 25,000 पद। जी हाँ फ्रेंड्स, 25,000 पद कम कर दिए गए हैं। 40,000 पद पहले अधियाचन में मिले थे, लेकिन 25,000 पद चयन बोर्ड ने कम करके मात्र 15,000 पदों पर भर्ती की घोषणा की है। प्रदेश में 2017 में नई सरकार बनने के बाद उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का पुनर्गठन किया गया। पुनर्गठन के बाद से चयन बोर्ड पुरानी भर्ती पूरी करने में लगा है। इसके बाद भी बोर्ड के अधिकारी 2013 में विज्ञापित प्रधानाचार्य के पदों के लिए चयन प्रक्रिया शुरू नहीं कर सके। 2016 में tgt एवं प्रवक्ता की भर्ती के बाद से 4 वर्ष में कोई भी शिक्षक भर्ती माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा नहीं कराई गई है। 2011, 2013, 2016 के इंटरव्यू पूरे करके नियुक्ति की कोशिश में लगी है। नई भर्ती नहीं होने से स्कूलों में शिक्षकों व हजारों एवं प्रधानाचार्यों की बड़ी संख्या में पद खाली हैं। तो ये थी आज की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.